हेलो फ्रेंड्स, वितूस कीचन में आप सभी का स्वागत है आज हम नो बेक ओरियो बोल्स बनाने चाह रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और ये ओरियो बोल्स बच्चों को बहुत ज़ादा पसंद आते हैं इस तरीकी से आप ओरियो बोल्स बनाके ज़रूर ट्राइ करें बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में तो देखते हैं इसमें लगने वाले इंग्रीडेंट्स क्या हैं आपने अभी तक अगर हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन को दबा कर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें यहां मैंने ओरियो बिस्कित लिये हैं यह एट ओरियो बिस्कित हैं जिने मैंने इस तरीके से तुकडो में तोल लिया है एक चमच कोको पाडर लिया है दो बड़े चमच दूद लिया है और स्प्रिंकल्स लिये है यह डेकोरेटिव स्प्रिंकल्स हैं मार्केट में आपको इजी लिए मिल जाते हैं मैं दिखा देती हूं आपको इस तरीके के स्प्रिंकल्स मार्केट में आपको मिल जाते हैं तो मैंने इह हैं औरीमिक okey rolls को डेकोरेट करने की लिए और यहां मैंने mover कंपांड लिया है okey roll को करने के लिए तो आजिये no big okey roll बनारा शुरू करते हैं Application इसके लिए हम सब से पहले Oreo biscuit है मिक्सी के jar में डाल के grind कर लेंगे यह देखिए, मिक्सी में इसे पीस के पाउडर बना दिया इसका तो आप इसका पेस्ट बना के तयार करेंगे इसमें मैं यह कोको पाउडर डाल दूगी अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं है तो आप कोई भी चॉकलेट सीरप का यूज कर सकते हैं और इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे हमने इसे थोड़ा ज्यादा चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए इसमें कोको पाउडर मिलाया है लेकिन ओरियो बिस्किट अपने आप में काफी चॉकलेटी होते हैं तो अगर आप चाहें तो बिना इसके भी बना सकते हैं अब हम इसमें दूद आइट करेंगे थोड़ा थोड़ा दूद डालेंगे और थोड़ा थोड़ा दूद डालके एक डो बनाके तियार करेंगे और mix करके हमें एक dough बनाना है उस dough से हम Oreo balls बना के त्यार करेंगे यह दिखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से mix कर लिया है और अब हम इससे balls बना कर त्यार करेंगे इस dough को बनाने में मैंने एक टेबल स्पून से भी कम दूद का यूस किया है आप देख सकते हैं कितना अच्छा dough बना है इस तरीके का आपको एक soft dough बनाना है इसे एक बार हाथ से भी अच्छे से mix कर लेंगे तो हमारा dough एड़ी है अब हम इससे balls बना के त्यार करेंगे आप जितने बड़े साइस की बाल्स बनाना चाहते हैं इस तरीके से बना लें थोरा अध्यासा पेष्ट लें हाथों पर और इस तरीके से रोल कर लें देख सकते हैं कितना चिकना और बढ़िया पेष्ट बनाया हमारा इसमें हमें कुछ भी अलग से मिलाने की जुरत नहीं है बिसकित को ग्रैंन करें और ग्रैंन के अगर आप चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा наз चाहिए तो आप इसमें कोदा च्प Les Harper चौकलेट सीरफ एड़ कर सकते रही तो आप बिना च्कलेट सीरफ और चौको पाउडर के भी से पाना सकते हैं इस तरीके से सारी बॉल्स बना तियार कर लेंगे यह देखिए मैंने सभी Oreo बॉल्स बना कर कर लिए और इतने बिस्कित में हमारी 9 Oreo बन कर त्यार हुई है अब हम इने प्रिज में 15-20 मिनिट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे अब मिक माइक्रोवेव से बाउन लेके और उसमें ये चॉकलेट डाल देंगे और चॉकलेट को 30 से 40 से के लिए माइक्रोवेव करके चॉकलेट को मेल्ट कर लेंगे 15 मिट हो गये है और और ओर्यो बोल्स भी सेट हो चुके है मैंने फ्रिज से निकाल लिया है आप देख सकते हैं अच्छे से सेट हो गई बाल्स और यहां मैंने चॉकलेट को भी मेल्ट कर लिया है माइक्रोवेव में 30 seconds के लिए चॉकलेट को रखा माइक्रोवेव किया और चॉकलेट मेल्ट हो गई अच्छे से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां मैंने मिल्ट कमपाउंड यूज किया है अगर आप चाहे हhou तो या वाइट कमपाउंड भी यूज कर सकते हैं, जो भी पार आपके पास हो आप उसे इसमें यूज कर सकते हैं, चॉकलेट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे चॉकलेट बहुत ही शाइनी हो जाती है, तो इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर ले, देखिए चॉकलेट अच्छे से मिक्स हो गई है, अब मैं इसमें एक एक औरियो बॉल लोगी, और दिप करके रखोंगी, यहां मैंने औरियो बॉल्स को रखने के लिए एक ट्रे आप इसकी जगह बटर पेपर भी उस कर सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ अलुमिनियम फॉइल का यूस किया है तो आप हम इसे एक ही कोरियो बॉल्स ले लिए मैंने अब मैं इसे चोक्लेक में डिप करूँगी और इसे अच्छे से कोट कर दूगी इससे इस तरीके से कोट कर लेंगे और एक फॉक की साहता से बहुत ही साथानी से इसे उठाएंगे इस तरीके से और इसे इस तरीके से हलका सा टैप कर लेंगे ताकि जो एक्स्टा चोकलेट है वो बॉल में वापस गिर जाए इसे इस तरीके से हलका सा टैप कर देंगे ताकि एक्स्टा चॉकलेट बाउल में वापेस गिर जाए और इसे इस तरीके से हम पेपर पे रख देंगे, ऐलुमिनियूम फॉइल पे रख देंगे इसी तरीके से दूसरा बॉल लेंगे, दूसरे बॉल को भी चॉकलेट में डिप करेंगे और इसे कोट कर देंगे चॉकलेट से, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में और इसे फॉक की सहता से साथानी से उठाएंगे, और इस तरीके से इसे डैप करेंगे और इसे वापस ट्रे पे रख देंगे सभी Oreo बॉल्स को चॉकलेट में डिप करके ट्रे पे रखते जाएंगे यह देखिए मैंने सभी बॉल्स को चॉकलेट में कोट कर लिया है अब जो हमने कलरफुल स्प्रिंकल्स लिये थे उसे से डेकॉरेट कर देंगे बॉल्स को थोड़ा इसके उपर इस तरीके से लगा देंगे आप देख सकते हैं कि कुछ बॉल्स जो हमने स्टार्टिंग में बनायते वो ठंडे हो गए तो उन पे जो हमने स्प्रिंकल डाला है वो अच्छे से नहीं चिपकेगा तो उसके लिए मैं आपको एक टिप्स बता देती हूँ ज़ा तो आप जब एक एक कोंट करें उससी टाइम पर इससे डालते जाएं नहीं तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं थोड़ा सा चॉकलेट लेए थोड़ी सी melted चॉकलेट लेए और सेंक्तर पही बस एक ड्राप अपाले हलकी सी एक ड्राप लगा सकते हैं और उसके बाद जो ंसे कड़ डाल डीजीिए इस कड़ाएं ब्लाप उत स्वी में। व्रेस पे बभिषा इंक्ना लेगा आप हम इने एक प्लेट पे निकाल लेंगे बहुती इजीली ये बॉल्स साइफ हो जाती है ये देख सकते हैं आप कितनी अच्छी बॉल्स बनकर रेडी हुई है इस तरीके से सारी ओरियो बॉल्स को हम प्लेट पे से निकाल लेंगे और जो बॉल्स में ये एक्स्टा चॉकलेट होती है इसे आप किसी भी नाइफ से या फिर हाथ से इसे हटा सकते हैं इस तरीके से ये देखिए कितनी अच्छी चॉकलेट बनी है वो भी कितनी असानी से ये चॉकलेट बनकर त्यार हो गई है सभी Oreo बोल्स को प्लेट पे निकाल लेंगे ये देखिए कितनी बढ़िया Oreo बोल्स मनकर रेडी हुई है आप देख सकते हैं कितनी असानी से हमने इने घर पे बना के त्यार किया है इन Oreo बोल्स को आप 15-20 दिन तक प्रिज में रख के स्टोर कर सकते हैं ये खराब नहीं होगी किसी भी एर टाइट कंटेनर में इने रख दीजिए फ्रिज में और जबी भी आपके बच्चों को चॉकलेट खाने का मन करें तो आप उन्हें इस तरीके से Oreo बोल्स बना कर दें तो अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और मुझे कमेंड करके बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाग बटन को दबाके सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूले धन्यवाद